हताशा के आगोश में मदहोश युवा मन। क्या आप बहुत जल्दी हताश हो जाते हैं? क्या घर बाहर की मामूली से मामूली बातें गहरे से चुभकर आपको दुखी कर डालती हैं? जरा सा गलत काम कर बैठने या किसी की बदतमीजी से बोलने पर क्या आप बहुत अधिक विचलित हो उठते हैं? कुछ ही लोग क्या हम में से बहुत सौ के साथ यही होता है। कुछ लोग अपने कामकाज या प्यार में धोखा खा जाने पर उसके गम को ढेरों दिन या यूँ कहिए कि वर्षों पाले रहते हैं। नतीजा होता है अपने आप से दुश्मनी या खिलवाड़ और अपने सगे संबंधियों के लिए एक मुसीबत बनकर रह जाना। ऐसे लोगों के लिए ज़िंदगी एक मुसलसल या निरंतर बोझ बनी रहती है, जिसमें सुकून के पल इतने कम होते हैं कि उंगलियों पर गिन लो। इस प्रकार की हताशा के विषय में मनोवैज्ञानिकों की राय है कि यह आपके सोचने के तरीके से उपजती है। इस सोच में जहाँ कुछ गलत हुआ कि हताशा आपको धर दबोचती है और इसी को काबू कर लें तो हताशा के दौर से अधिक से अधिक बच सकते हैं। एक होती है प्रतिक्रियात्मक हताशा। यह किसी प्रिय को खो देने के फलस्वरूप उपज सकती है। इसके कुछ निश्चित लक्षण हैं, जैसे आपको बहुत निराशा, बुझा हुआ महसूस करना, ढेर अकर्मण्यता से शरीर का लुंजसा हो जाना, आत्मविश्वास की बेहद कमी, भविष्य के प्रति कोई आशा या संभावना न होना, सदैव महसूस करना कि जीवन में कुछ अमूल्य खोता जा रहा है। इस प्रकार की हताशा हम में से अधिकांश लोग अक्सर महसूस करते हैं। हताशा का यह स्वरूप बहुत सामान्य है और यह भी, और यह भी सच है कि हमारे सोचने के गलत ढंग से हम मूड के हमलों को बहुत दिनों तक झेलते रहते हैं। इस प्रश्न के उत्तर में मनोवैज्ञानिक स्पष्ट करते हैं कि जब हम किसी घटना को आवश्यकता से अधिक बड़ा करके देखने लगते हैं तो हताशा के भंवर में फंस जाते हैं। एक छोटी सी गलती को आवश्यकता से अधिक गंभीरता से लेकर हम स्वयं को उसके लिए इस प्रकार कोसने लगते हैं जैसे यह गलती इस बात का प्रमाण है कि मैं मूर्ख हूँ, अक्षम हूँ और जीवन में ऐसा ही रहूँगा। इस तरह की निरंतर सोच भला किसे हताश ना कर छोड़ेगी। कभी कभी किसी मित्र या सहयोगी से तनिक सी कहा सुनी हो जाने पर हम सिर धुनने लगते हैं। वह मुझे पसंद नहीं करता, इसलिए यह टकराव हुआ। वह क्या उसकी तरह और भी बहुत से लोग मुझे पसंद नहीं करते, क्योंकि पसंद करने जैसा मुझमें कुछ है ही नहीं।
सच पूछिए तो इस प्रकार के सामान्य निष्कर्षों के मूल कारण वे नहीं जो हम सोच बैठते हैं, बल्कि यह सब हमारी विकृत सोच का ही परिणाम है। हम में से अधिकांश लोग सही और गलत को मन में एक निश्चित धारणा लेकर चलते हैं। सही श्वेत और गलत काले रंग के रंग से रंगा समझा जाता है, परंतु इन दोनों के बीच कहीं स्लेटी रंग भी हो सकता है। यह हम सब की सोच में नहीं है। इस बात को अधिक स्पष्टता से समझना हो तो उस युवक का उदाहरण देखें, जिसे यह गलतफहमी थी कि या तो लोग उसे प्यार करते हैं या एकदम नफरत। किसी ने तनिक उपेक्षा से बात की नहीं कि वह एकदम बुझ जाता था। वह यह सोच नहीं पाता था कि प्यार या नफरत के अतिरिक्त लोग उसके प्रति व्यवहार में सामान्य या तटस्थ भी हो सकते हैं। एक खिलाड़ी की भी यही प्रबल आकांक्षा थी कि वह हमेशा प्रथम स्थान ही प्राप्त करे और द्वितीय या तृतीय स्थान प्राप्त करने पर वह बहुत हताश हो जाता था। हम में से शत प्रतिशत लोग जीवन में एकाध लक्ष्य के पीछे भागते रहते हैं। एक आम गृहस्थ का लक्ष्य होता है मकान बनाना या नौकरी में ऊँचे उठना, लेकिन कुछ लोग इन जाने बूझे लक्ष्यों से कहीं ऊँचे और सुदूर लक्ष्यों को सामने रखते हैं। करोड़पति बनने, फ़िल्म स्टार बनने या खेल में ख्याति प्राप्त करने जैसे अनेक लक्ष्य जिन्हें सामने रखता है एक महत्वाकांक्षी, लेकिन असफल हो जाने पर नतीजतन गिरता है डिप्रेशन या हताशा के गहरे गड्ढे में। ऐसा होता है एक निश्चित उम्र तक। यह भी सच है कि 40 की उम्र तक अपने लक्ष्य की पूर्ति न हो सकना कुछ लोगों के लिए हताशा का कारण बन जाता है। अच्छा तो यही होता है कि पहले लक्ष्य ऐसे रखें जो आप आसानी से प्राप्त कर सकें। सफलता मिलती रहे तो लक्ष्य क्षेत्र बढ़ाते जाएँ। इसका अर्थ है केवल उन्हीं बातों को समझना, बूझना या मानना जिसमें आपकी आस्था हो। उदाहरण के लिए, यदि आप हमेशा सोचें कि आप एक बेकार के इंसान हैं या बदसूरत हैं या फिर कोई शक्ति आपको इस सोच से फिरा नहीं सकती, ऐसी सोच आपको बहुत दुखी और हताश करती रहेगी और आप एक लंबे समय तक इससे उबरने में नाकाम रहेंगे। एक सफल परंतु स्वभाव से डिप्रेस्ड खिलाड़ी अक्सर अपने पुराने अच्छे रिकॉर्ड को भूलकर हाल की असफलता से दुखी होकर हताश हो जाता है, जो एक गलत बात है। ऐसा नहीं होना चाहिए। वैसा होना चाहिए, ऐसे ऐसे न जाने कितने चाहिए। हमें चारों ओर से घेरे रहते हैं और हम में से न जाने कितने लोग इन्हें पूरा करने की भगदड़ में पड़े रहते हैं, लेकिन पूरा कर नहीं पाते। प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक अल्बर्ट एलिस ने कुछ ऐसे ही चाहिए आदर्शों की एक सूची तैयार की है, जो इस प्रकार है।
मुझे सुखी रहने के लिए हर काम में सफल होना ही चाहिए। मुझे हर समय हर एक द्वारा प्रशंसित होना ही चाहिए। मुझे चाहिए कि मैं हर समस्या का अतिशीघ्र समाधान ढूंढ निकालूं। मुझे हर चीज़ को जानना, उसका पूर्वाभास होना और उसकी समझ होनी ही चाहिए। हम में से बहुत से लोग इन कठिन आदर्शों की पूर्ति करना चाहते हैं, परंतु अक्सर असफल रहते हैं और तभी हताशा से ग्रस्त हो जाते हैं। ऐसे नियम या आदर्श हमारे भीतर बैठकर हमें कोड़े मार मारकर आगे बढ़ाते हैं और परिणाम स्वरूप त्रस्त कर डालते हैं। इन पाँचों कारणों के अतिरिक्त भी कुछ ऐसे कारण हैं जो हताशा को जन्म दे सकते हैं। यह कुछ ऐसे लक्षणों का समूह है जिन्हें मनोवैज्ञानिक ओढ़ी गई लाचारी के नाम से पुकारते हैं, यानी लर्नेड हेल्पलेसनेस। इन लाचारी के सिकंजे में जकड़े आप अपने आप को बहुत कमज़ोर और हताश पाते हैं। इन्हें बदलने में असमर्थ रहते हैं और धीरे धीरे इसे अपने हिस्से का दुर्भाग्य समझकर भोगते रहते हैं। ओढ़ी गई लाचारी या यूँ कहिए कि बाकायदा स्वीकार की गई ऐसी लाचारी हम प्रतिदिन की दुनिया में अनेक लोगों के स्वभाव में देखते हैं। आज व्यावसायिक स्तर पर लोग नौकरियों की तलाश में दर दर भटकते हैं तो इन्हें बार बार की असफलता इस प्रकार की लाचारी के अंधे कुएँ में ढकेलती जाती है। वास्तव में इस मामले में दोष भुक्तभोगी का नहीं होता, दोष होता है अभाव का, सुविधाओं का या नौकरियों का। असफलताओं से हताश लोग सोचते हैं कि उन्हें किसी भी प्रयास की कीमत पर कभी कोई नौकरी मिलेगी ही नहीं। ऐसी अर्जित लाचारी के पंजे में जकड़े हुए वे नौकरी की तलाश ही छोड़ देते हैं और अपने आप को नौकरी ही नहीं वरन जीवन के अन्य क्षेत्रों में भी हारा हुआ, बेकार या कूड़ा समझने लगते हैं। पढ़ाई के विषय में भी कभी कभी ऐसा ही होता है। कुछ बच्चे गणित में कमज़ोर होने पर अन्य विषयों से भी विरक्त होकर पढ़ना ही छोड़ देते हैं। उन्हें लगता है कि वे इतने गधे हैं कि पढ़ाई उनके बस की नहीं और यहीं से उनका अध्ययन समाप्त हो जाता है। लेकिन सौभाग्य से यह सभी लक्षण या मान्यताएँ उल्टी भी जा सकती हैं। इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है धीरज से समय को बीतने देना। समय एक ज़बरदस्त मरहम है। समय के साथ हताशा की गहनता या उसकी चुभन भी धीमी पड़ जाती है। इसका एक अन्य उपाय है, इस हताशा के मूल पर तगड़ा प्रहार किया जाए। हताशा को दूर भगाने का सबसे अच्छा उपाय है कि छोटे छोटे कार्यों को क्रम से किया जाए। शुरू में बहुत सरल कार्य करें और धीरे धीरे कठिन कार्य की ओर बढ़ते जाएँ। इन कार्यों में सफलता मिल जाएगी तो अपनी लाचारी की भावना धीरे धीरे पीछे ढकेल दी जाएगी।
कई बार मनोवैज्ञानिक हताशा में डूबे व्यक्ति को क्रोध के माध्यम से प्रतिक्रिया करने पर मजबूर करते हैं, जो उनके लिए फूटकर सहज होने का कारण या उपचार बन जाता है। हताशा की परतों तले दबे एक व्यक्ति को एक कमरे में बैठाकर मनोवैज्ञानिक उसे इतना लताड़ता या गरियाता है कि अंततः रोगी भी क्रोध से बौखला उठता है और उसी समय उसे वहाँ से हटाकर बाहर ले जाया जाता है। इस नाटक से हताश व्यक्ति के मन में यह बात बैठती है कि यह दुनिया एक प्रकार का नाटक है और यहाँ क्रोध जैसा ज़बरदस्त अस्त्र हमारे माहौल को प्रभावित कर सकता है। इस प्रयोग का सहज निष्कर्ष शायद यही है कि हताश व्यक्ति की चुप्पी और लाचारी को क्रोध के माध्यम से तोड़कर उसे गतिशील करना। सक्सेस थेरेपी का एक अन्य रूप यह भी है कि कल की उपलब्धियों को कागज़ पर उतारकर उन्हें बार बार देखना, पढ़ना और उनसे प्रेरणा लेना। बीते हुए कल की उपलब्धियाँ हताश व्यक्ति को एक बार फिर सीधा खड़ा होने को उकसाती हैं। गतिशीलता, कुछ करते रहना, पिछली सफलताओं को याद करना छोटे छोटे चहेते लक्ष्यों को सामने रखकर उन्हें पूरा करना हताशा से बचने का सफल उपचार है।
अरे हाँ, इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए BANJARA BEATS।